हेलो फ्रेंड्स, कैसा नज़ारा दिख रहा है? हरा भरा, शांत, बहुत ही खूबसूरत। चारों तरफ बारिश होने के बाद आज धूप निकली है तो बड़ा अच्छा लग रहा है। तो चलिए हमने कहा चलो वीडियो बना लेते हैं। मसूरी भी आज बहुत साफ दिख रही है। और अब हम अपने गार्डन में आज कुछ करने जा रहे हैं। यहाँ पर क्या है, बहुत सारे पत्थर ही पत्थर पड़े हैं और इन पत्थरों का समझ नहीं आता मैं क्या करूँ। चारों तरफ पत्थर पत्थर हो रखे हैं। अब इनको मैं रोज़ एक जगह पर इकट्ठा करती रहती हूँ क्योंकि ये इतने सारे हैं कि ढंग से प्लांट वगैरह नहीं बोए जा सकते हैं। यहाँ मैंने एक जगह पे ये ऐसे ही इकट्ठे कर ली कर लिए हैं। कभी-कभी ये दिक्कत आपके साथ भी आती होगी कि कुछ बोना चाहो लेकिन उस फील्ड में इतने पत्थर होते हैं कि ढंग से आ, हम प्लांट वगैरह नहीं लगा पाते या जो भी आपने फूल वगैरह लगाने हैं तो ये लगता है कि इसको ऐसे ही छोड़ दिया जाए। लेकिन जब यहाँ पर इतने सारे पत्थर हैं, चलने में भी दिक्कत होती है, तो मैंने इन सबको इकट्ठा करना शुरू करा और इकट्ठा करने के बाद मैंने सोचा कुछ इसका कुछ अलग से कुछ काम किया जाए। तो ये एक जगह पर अच्छे नहीं लग रहे हैं वैसे तो रखे हुए, लेकिन मैंने अब क्या करा है वो मैं आपको दिखाती हूँ। क्या पता आपके भी ये वीडियो यूज़फुल हो। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और दिखाते हैं कि इन पत्थरों से हम क्या करें। ये देखिए, एक पत्थर मेरे को और मिल चुका है। यहाँ पर ये बड़ी अच्छी सी शेप के पत्थर हैं जो कि अच्छे भी लगते हैं। तो इन सबको मैं यहाँ से इकट्ठे करती रह रही हूँ और कहाँ पर ले जा रही हूँ फिर वो भी मैं आपको दिखाती हूँ। ये है मेरा छोटा सा एक और गार्डन। यहाँ पर ये जो पत्थर थे, मैंने कुछ पत्थरों के, मतलब मेरे गार्डन में बहुत सारे पत्थर हैं, लेकिन जहाँ पर मैंने दूसरी जगह ये इकट्ठे करे थे वहाँ पर मैंने क्या करा है, जो ये छोटे पत्थर थे उनके ऊपर छोटी-छोटी सी फिगर्स बना दी हैं। जो भी आपको चिड़िया अच्छी लगती है, कछुआ अच्छा लगता है, जो आपको अच्छा लगता है तो आप उसके ऊपर बना लीजिए। और ये देखने में भी बहुत अच्छे लगते हैं और आपके गार्डन में भी मतलब एक अलग सा लुक आ जाता है। नहीं तो ये जो पत्थर पड़े हुए थे वो मतलब ऐसा लग रहा था कि ये गार्डन के बीच में क्या पत्थर रखे हैं, लेकिन अब ये कोना देखने लायक हो गया है कि इसको मतलब हमने ऐसे सजा दिया है। तो आप भी ऐसे कर सकते हैं। ये बड़े पत्थर हैं, छोटे पत्थर हैं, सब तरह के आपको दिखाई दे रहे होंगे। मतलब मैंने एक ढेर सा बना दिया है और उसी में जो जो मेरे को पत्थर में मन करा वो मैंने बना लिया है। आप इसमें काफ़ी हंसते हुए फेस बना सकते हैं। मेरे बेटे ने भी इसमें कलाकारी करी है। तो मतलब आप अपने बच्चों से बनवा सकते हैं, खुद बना सकते हैं। ये देखिए, देखने में कितना अच्छा लगता है। तो आप भी अगर आपके गार्डन में या कहीं पर भी घर में भी अगर आपके पत्थर वगैरह इकट्ठे हो रहे हैं और यूँ लगता है अरे यार ये क्या, इस ढेर को कहाँ फेंका जाए, तो कुछ इस तरह का उसका लुक चेंज कर सकते हैं। तो आप भी ट्राई कीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में।